दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में मौसम विभाग का अलर्ट, 26 जिलों में गरज चमक के साथ ओले गिरने की चेतावनी। जी हां, मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम बिहार के पांच जिलों पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, उत्तर मध्य बिहार के सात जिलों सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, दक्षिण पश्चिम बिहार के छह जिलों बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल तथा दक्षिण पूर्व बिहार के पांच जिलों भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर, खगड़िया और उत्तर पूर्व बिहार के सात जिलों सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार में मौसम का येलो अलर्ट।
है।
साथ ही आपको बता दें कि बिहार में 45 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही है, जिससे मौसम का रुख बदल गया है। अगली बड़ी खबर, सरस्वती पूजा को लेकर अलर्ट पर बिहार सरकार, राजधानी समेत बत्तीस जिलों में अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती। जी हाँ, सरस्वती पूजा के मौके पर सुरक्षा के मद्देनजर पटना समेत बिहार के बत्तीस जिलों में अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती की जाएगी।
जी। गी।
इसको लेकर राज्य पुलिस मुख्यालय ने आदेश जारी कर दिया है। सशस्त्र बलों के साथ साथ बड़ी संख्या में लाठी बल की भी तैनाती की जाएगी। राजधानी पटना में करीब चार सौ लाठी बल को तैनात किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सुई रहित कोरोना वैक्सीन की पहली खेप पहुंची बिहार। आज से तीन सरकारी सेंटरों में लगाई जाएगी जायकोव डी। जी हाँ, कोरोना टीकाकरण में अब और तेजी आएगी।
डी।
सुई रहित पहली कोरोना वैक्सीन की आपूर्ति शुरू हो गई है। इसकी पहली खेप बिहार को मिली है। बिहार के अलावा उत्तर प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र, पंजाब, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल को भी आगामी दिनों में उपलब्ध हो।
गी।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय से जानकारी मिली है कि बिहार को सबसे पहले इस टीके की खेप मिली है। इसमें डेढ़ लाख खुराकें शामिल है।
है।
साथ ही आपको बता दें कि पटना में अभी तीन सरकारी सेंटरों पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज पाटलिपुत्र और बिहार के पीछे स्थित गुरु नानक भवन में वैक्सीन लगाने की सुविधा होगी। फिलहाल यह 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को लगाई जाएगी। इसके तीन डोज लेने होंगे। पहला डोज लेने के 28 दिन बाद दूसरा और छप्पन दिन के बाद तीसरा डोज ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार स्कूल और कॉलेज खोलने के पक्ष में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप को शिक्षा मंत्री ने सौंपी है रिपोर्ट। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए बिहार में स्कूल और कॉलेजों में शिक्षण कार्य बंद है।
बोर्ड।
संक्रमण अब पहले से कम असरदार दिख रहा है। इस बीच बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने एक बड़ा बयान दिया। मंत्री ने स्कूल और कॉलेजों को पुनः खोलने की वकालत की है।
है।
वहीं आपदा प्रबंधन समूह को अपनी राय से अवगत कराया। आपको बता दें कि बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने स्कूल और कॉलेज को खोलने की मांग की है।
है।
उन्होंने कहा कि कोरोना काल में स्कूलों के बंद रहने के बाद अब इसे वापस का निर्णय आपदा प्रबंधन समूह को लेना है। अगली बड़ी खबर, bihar के पाँच मजदूरों की मौत पर सीएम नीतीश ने जताया शोक, मुआवजे की की घोषणा। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महाराष्ट्र के पुणे के यरवदा इलाके में शास्त्री नगर स्थित निर्माणाधीन मॉल में लोहे की जाली गिरने से हुए हादसे को अत्यंत दुख बताया है तथा इसमें bihar के कटिहार ज़िले के पाँच मजदूरों की मृत्यु पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की।
की है।
मुख्यमंत्री ने इस हादसे में bihar के मृतकों के परिजनों को सीएम राहत कोष से दो दो लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने की घोषणा की। साथ ही इस हादसे में घायल bihar के सभी लोगों को पचास पचास हज़ार रुपये देने की भी घोषणा की है।
की है।
अगली बड़ी खबर, bihar में अब कारखाने में काम करने वाले कामगारों को मिलेगी आवासीय सुविधा, महिला कर्मचारियों के लिए होगा अलग कमरा। जी bihar में अब कारखाने में काम करने वाले कामगारों को घर भी मिलेगा।
जी
विशेषकर नियोक्ता बगान में रहने वाले श्रमिकों को उनके परिवार के साथ घर की सुविधा मिलेगी। श्रम संसाधन विभाग ने यह प्रावधान कामगारों के लिए किया है। विभाग ने कहा कि प्रत्येक नियोक्ता बगान में रहने वाले श्रमिकों और उनके परिजनों को यथासंभव काम के स्थान के निकट ही आवास की सुविधा प्रदान करेगा। कारखाना संचालकों को यह सुनिश्चित करना होगा कि कारखाना और कर्मचारियों के आवास के बीच अधिक दूरी न हो। वहीं अगर कोई महिला कामगार होगी तो उनके लिए संचालकों को अलग व सुरक्षित कमरा देना होगा।
गा।
कमरा इस तरह होगा कि प्रत्येक कमरे में ताजी हवा का आना जाना हो। अगली बड़ी खबर 11 फरवरी को होगा मुंगेर ब्रिज का लोकार्पण। सीएम नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी करेंगे उद्घाटन। जी हाँ, मुंगेर और बेगूसराय को जोड़ने वाली सड़क सह रेल पुल का लोकार्पण 11 फरवरी को होगा।
जी
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी इसका लोकार्पण कर आम लोगों को समर्पित करेंगे। सूबे के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने भी यह जानकारी दी।
दी है।
मंत्री ने कहा है कि यह पुल मुंगेर और बेगूसराय को जोड़ेगा। अब इसका निर्माण कार्य पूर्ण हो चुका है। अगली बड़ी खबर, bihar में जल्द होगी मैट्रिक इंटर के शिक्षकों की नियुक्ति। सीएम नीतीश ने कहा, बच्चों को नहीं होनी चाहिए दिक्कत। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मैट्रिक और इंटर स्तर यानी कि नौवीं से बारहवीं के शिक्षकों की नियुक्ति जल्द करने के निर्देश शिक्षा विभाग को दिया है।
क है।
उन्होंने कहा है कि सभी पंचायत विद्यालय के आधारभूत संरचना निर्माण कार्य में तेजी लाए, साथ ही जहां शिक्षकों की कमी है वहां शीघ्र नियुक्ति करे ताकि बच्चों के पठन पाठन में किसी प्रकार की कोई दिक्कत न हो। अगली बड़ी खबर, bihar में महागठबंधन में आई दरार, लालू यादव ने कांग्रेस और राजद के अलग राह का किया ऐलान। जी हाँ, bihar में कांग्रेस राजद का गठबंधन टूट चुका है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने इसे पूरी तरह साफ करते हुए बयान दे दिया है।
है।
लालू यादव ने bihar विधान परिषद चुनाव में कांग्रेस और राजद के साथ होने की संभावनाओं पर भी विराम लगा दिया है और स्पष्ट किया है कि bihar में कांग्रेस और राजद गठबंधन में नहीं है और bihar में एमएलसी चुनाव भी राजद कांग्रेस से अलग होकर ही लड़ेगी। लालू यादव ने दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए bihar में कांग्रेस के साथ होने वाले मुद्दे पर साफ संकेत दिए हैं।
लालू यादव ने कहा कि कांग्रेस के साथ राजद राष्ट्रीय स्तर पर है। बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर उन्होंने कांग्रेस के लिए कहा कि एमएलसी चुनाव में लड़ रही कांग्रेस तो लड़े, राजद केवल राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस के साथ है। अगली बड़ी खबर, राजेंद्र नगर टर्मिनल पर बनेगा सुपर स्पेशलिटी अस्पताल। बिहाटा औरंगाबाद रेल लाइन के लिए भी मिली राशि। जी कर बिगिया की तर्ज पर राजेंद्र नगर टर्मिनल के समीप भी रेलवे का केंद्रीय सुपर स्पेशलिटी अस्पताल बनाने की योजना है।
जी।
साथ ही पटना साहिब स्टेशन के जीर्णोद्धार की भी योजना है। लोकसभा में सोमवार को पेश रेलवे के बजट में इसका प्रावधान किया गया है। रेल बजट में पूर्व मध्य रेल के 10 स्टेशनों पर एक्सीलेटर लगाने का भी प्रावधान किया गया है। बजट के मुताबिक पावापुरी से नवादा के बीच 35 किलोमीटर नई रेल लाइन के लिए यातायात सर्वेक्षण होगा। बिहार शरीफ और जहानाबाद के बीच एक संक्राय होते हुए नई रेल लाइन के लिए सर्वेक्षण होगा। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी सड़सठवें में बड़े पदों की संख्या, एलडीसी परीक्षा की तारीख भी बदली, आयोग अभ्यर्थियों की सूची है जारी। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग ने सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए चार सीटें बढ़ा दी है।
जी।
आयोग ने लगातार पांचवी बार पदों की संख्या बढ़ाई है। अब 802 सीटों के लिए पीटी आयोजित की जाएगी। इस बाबत आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने शुक्रवार को अधिसूचना जारी कर दी है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक ने बताया कि सड़सठवीं बीपीएससी के लिए दो और विभागीय की ओर से अधियाचना प्राप्त हुई है।
है।
साथ ही आपको बता दें कि सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का पीटी तीस अप्रैल को होगा। वहीं निम्न वर्गीय लिपिक की नियुक्ति के लिए पहले से निर्धारित परीक्षा की तिथि बदल दी गई है। अब यह एग्जाम 26 फरवरी को होगा। पहले इसकी तिथि 27 फरवरी थी। अगली बड़ी खबर, बिहार के सारण में बनेगा अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह, गुवाहाटी और नेपाल तक जाएंगे सामान। जी हाँ, केंद्र सरकार के महत्वाकांक्षी जल मार्ग परियोजना के तहत सारण जिला स्थित कालू घाट में अंतर्राष्ट्रीय हाई लेवल बंदरगाह का शिलान्यास शनिवार को पतन, पोत परिवहन और जल मार्ग मंत्रालय के केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल गायघाट स्थित भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण से करेंगे।
मान। के।
तेरह दशमलव सत्रह एकड़ भूखंड में करीब अठहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपए की लागत से यह टर्मिनल दो साल में तैयार हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, biharbord ने कागजातों की दूसरी प्रति निकालने का शुल्क बढ़ाया, जाने अब कितना करना होगा खर्च। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने विभिन्न कागजातों की दूसरी प्रति निकालने का शुल्क बढ़ा दिया है।
खर्च।
अब मैट्रिक के मूल प्रमाण पत्र की दूसरी कॉपी लेने के लिए पाँच सौ रुपये शुल्क देना होगा, जबकि इसके पहले इसके लिए शुल्क तीन सौ रुपये ही था।
का।
बड़ी दरें इसी महीने के एक फरवरी से लागू हो गई है। अब डॉक्यूमेंट निकालने के लिए ज्यादा राशि देनी होगी।
के।
इसी तरह इंटर के परीक्षार्थियों को औपबंधिक प्रमाण पत्र लेने के लिए दो सौ चालीस रुपये देना होगा। पूर्व में इसके लिए एक सौ बीस रुपये शुल्क निर्धारित किया गया था।
था।
इसके अलावा प्रमाण पत्रों में लघु सुधार के लिए पाँच सौ रुपये एवं दीर्घ सुधार के लिए आठ सौ रुपये शुल्क देना होगा। पहले लघु सुधार के लिए तीन सौ रुपये एवं दीर्घ सुधार के लिए छह सौ रुपये निर्धारित किया गया था।
अगली बड़ी खबर, राशन कार्ड के लिए बदला नियम, नए फॉर्म में बढ़ गई है कॉलम में, अब आय के साथ जाति और निवास प्रमाण पत्र भी ज़रूरी। जी हाँ, bihar में साइबर कैफ़े में इन दिनों राशन कार्ड बनवाने के लिए आवेदन करने को लेकर भीड़ लगी रही है। कुछ दिनों पहले तक आवेदक आधार कार्ड, बैंक की पासबुक व पहचान पत्र संलग्न कर आवेदन ऑनलाइन करा देते थे, लेकिन अब साइबर कैफे वाले आवेदकों से उक्त दस्तावेज़ के अलावा जाति, आय व निवास प्रमाण पत्र की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि आवेदन में इन तीनों प्रमाण पत्र का कॉलम बढ़ा दिया गया है, बिना इसके आवेदन मान्य नहीं होगा, निरस्त होने की आशंका है। अगली बड़ी खबर, इग्नू में री रजिस्ट्रेशन व एडमिशन की तिथि बढ़ी। जनवरी 2022 सत्र में 10 फरवरी तक री रजिस्ट्रेशन व एडमिशन, एस सी छात्रों का फ्री में होगा एडमिशन। जी हाँ, इग्नू ने यूजी और पीजी में री रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ा दी है। इग्नू शिक्षार्थी सहायता केंद्र पूर्णिया के समन्वयक प्रोफेसर गौरीकांत झा ने जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि जनवरी 2022 सत्र के लिए फिर से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की अंतिम तिथि 10 फरवरी तक बढ़ा दी गई है। इसकी सूचना इग्नू के विद्यार्थी पंजीयन विभाग के उप निदेशक डॉक्टर रंजिता पांडा के द्वारा जारी की गई है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि bihar में सरस्वती पूजा पर डीजे बजाने की अनुमति देनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।